नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं हूं सुनील राठौर, CMICS में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आ, साथियों, prelims एग्जाम में हम यूनिट नंबर थर्ड को कवर कर रहे हैं। यहाँ पर हम प्राकृतिक संसाधन के अंतर्गत वन संसाधन को हम या प्राकृतिक संसाधन के तौर पर हम उसको कवर किए हैं। साथ ही साथ में आपने देखा तो वहाँ पर खनिज संसाधन को भी हमने कवर किया। एक और टॉपिक उसमें आपको देखने को मिलेगा जो कि होगा आपका वन, या फिर आप कहें उसको कि किस रूप में आप बतला सकते हैं, सिंचाई संसाधन या जल संसाधन के रूप में। तो प्राकृतिक संसाधन है, यूनिट नंबर हम prelims में यूनिट नंबर हम थ्री की बात कर रहे हैं और इस यूनिट थ्री में एक टॉपिक में देखने को मिल रहा है प्राकृतिक संसाधन, और इस प्राकृतिक संसाधन में एक टॉपिक होता है आपका खनिज, एक टॉपिक होता है आपका वन, एक टॉपिक और जो मेंशन किया गया सिलेबस में वो हो जाता है आपका जल, और एक और टॉपिक मैं मेंशन करूंगा इसमें वो होगा आपका ऊर्जा, जो कि आपका इसी के बाद में नवीनीकरण और गैर नवीनीकृत ऊर्जा संसाधन है। तो इस ऊर्जा वाले चैप्टर में अपन वो चीजें कवर करेंगे। खनिज हमने पढ़ चुके हैं, वन संसाधन को वनस्पति के तौर पर देखा है। अब हम पढ़ेंगे यहाँ पर आज की क्लास में जल संसाधन वाला टॉपिक। अब जल संसाधन में मेनली पढ़ा क्या जाता है, इसमें मेनली आपको देखा जाता है कि इसमें नदी घाटी परियोजना के बारे में मेनली चर्चा की जाती है। लेकिन हम यहाँ पर क्या-क्या देखेंगे, यहाँ पर हम देखेंगे कि जल संसाधन का जो एक अनुमान के आधार पर देखें तो कितनी आपूर्ति या फिर एक डेटा की मैं चर्चा करूंगा। 2011 में एक भावी डेटा के बारे में भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे कि जो नदी घाटी परियोजना होती है आपकी, नदी घाटी परियोजना, क्योंकि हमें यह prelims की दृष्टि से देखना है तो ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाएंगे, सीधा हम परियोजना की बातें करेंगे जहां पर कुछ बिजली उत्पादन होता है, सिंचाई होता है, या फिर किस राज्य में अवस्थित है, कौन सी नदी पर है, यही हमें मेनली बातें करना होती है। नदी घाटी परियोजना के बाद हम देखेंगे जो नदी परियोजना होती है, परियोजना के प्रकार होते हैं। यहां से प्रश्न बन सकता है क्योंकि ये तीन प्रकार की आपको दिखेगी, लघु तो नदी सिंचाई परियोजना भी आप बोल सकते हैं इसको, सिंचाई परियोजना भी, सिंचाई परियोजना, ठीक है। तो सिंचाई परियोजना एक हो जाती है आपकी लघु सिंचाई परियोजना, एक मध्यम सिंचाई परियोजना और एक हो जाएगी आपकी दीर्घ सिंचाई परियोजना या वृहद सिंचाई परियोजना भी आप बोल सकते हैं, दीर्घ या वृहद सिंचाई परियोजना। फिर हम बात करेंगे सिंचाई संसाधन के स्रोत कौन से हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि चार प्रमुख स्रोतों की चर्चा की जाती है, कुएं, नलकूप, ठीक है, नहर, तालाब, ठीक है। तो इनकी चर्चा हम करेंगे। कुछ अन्य स्रोत होते हैं, कितना परसेंटेज सिंचाई में योगदान करते हैं उसकी हम चर्चा करेंगे। तो सिंचाई के स्रोत होते हैं, सिंचाई परियोजना या सिंचाई परियोजना के प्रकार तीन टाइप की होती है और एक नदी घाटी परियोजना की मेनली हम बात करेंगे। और लास्ट में हम देखेंगे एक करंट का इश्यू है आपका जो कि नदी घाटी परियोजना से संबंधित है, नदी जोड़ो परियोजना। जब सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को मतलब फटकार लगाई तब जाकर इस योजना पर एक अमली जामा पहनाया गया। मतलब इसकी शुरुआत अगर देखेंगे तो 2002 से जब तक अगर सुप्रीम कोर्ट ने फटकार नहीं लगाई होती तो इस पर काम शुरू ही नहीं होता, ठीक है। तो नदी घाटी परियोजना के बारे में हम देखेंगे। तो कुछ सबसे पहले कुछ फैक्चुअल चीजें यहां पर बता देना चाहूंगा कि जो नदी घाटी परियोजना है जल संसाधन के अंतर्गत, तो एक व्यक्ति का नाम या सबसे पहले प्रधानमंत्री आपके रहे पंडित जवाहरलाल नेहरू, इन्होंने कहा कि आपको अगर निवेश करना है, जैसे कि आप मंदिरों में जाकर पैसा चढ़ाते हैं, दान पेटियों में पैसा डालते हैं, तो पैसा रिटर्न तो आपका डबल तो होकर नहीं आता है, वो पैसा आपके नहीं, वो मंदिर निर्माण में काम होता है। तो उन्होंने क्या कहा कि सबसे पहले आपने जब पंचवर्षीय योजना पढ़ी होगी तो सबसे पहली पंचवर्षीय योजना ने हमने टारगेट किया था किसको, कृषि को। तो कृषि को टारगेट किया तो कृषि के लिए हमें क्या चाहिए, जल चाहिए। जल के लिए हमें क्या चाहिए, सिंचाई परियोजना चाहिए। तो सिंचाई परियोजना के लिए उन्होंने कहा कि अगर पैसा आपको डालना है या पैसा निवेश करना है तो आपको कहां करना होगा, <clears throat> नदी घाटी परियोजना में करना होगा। तो इसीलिए <clears throat> Pandit Jawaharlal Nehru ने पंडित जवाहरलाल नेहरू ने नदी घाटी परियोजना को या नदी घाटी बहुउद्देशीय, या आप इसे लिखेंगे तो ज्यादा बेटर होगा, <clears throat> बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना को आधुनिक भारत का मंदिर कहा। ठीक है, आधुनिक भारत का मंदिर कहने का तात्पर्य यही है कि ये कैसी परियोजना है, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना। बहुउद्देशीय का मतलब दो या दो से अधिक उद्देश्य ठीक है, या दो या दो से अधिक उद्देश्य क्या-क्या हो सकते हैं? जैसे कि आपने डैम बनाया, डैम करके पानी को रोका, पानी को रोककर आप उसका उपयोग कैसे कैसे कर सकते हैं। एक तो आप सबसे पहली चीज, अगर उस क्षेत्र में बाढ़ की समस्या है तो वो बाढ़ की समस्या से निजात मिलेगा। हम देखेंगे कौन से ऐसे डैम बनाए गए जो बाढ़ के कारण बनाए गए हैं, कुछ ऐसे डैम बनाए गए जो समुद्र से आने वाली गाद को हटाना है, कुछ ऐसे डैम बनाए गए जहां से आप बिजली का उत्पादन करेंगे, कुछ ऐसे डैम बनाए गए जहां से आप सिंचाई का सिंचाई के लिए जल की उपलब्धता सुनिश्चित करेंगे, और कुछ ऐसे बांध भी हैं जहां से आप पेयजल की आपूर्ति सुनिश्चित करेंगे। तो ऐसे कई सारे उद्देश्य, जब दो या दो से अधिक उद्देश्य के लिए किसी परियोजना को शुरू किया जाता है तो वही परियोजना आपकी क्या होती है, बहुउद्देशीय। तो पहला उद्देश्य जैसे कि हो सकता है आपका सिंचाई, दूसरा उद्देश्य हो सकता है आपका पेयजल, तीसरा उद्देश्य हो सकता है पर्यटन, चौथा उद्देश्य हो सकता है आपका समुद्री गाद को हटाना, समुद्री गाद को हटाना, बाढ़ नियंत्रण, ठीक है, बाढ़ नियंत्रण। तो ये कई सारे उद्देश्य हो सकते हैं। पर्यटन में कैसे, नौकायान, ठीक है, नौकायान के रूप में आप क्या कर सकते हैं, खेलों को प्राथमिकता दे सकते हैं। यहाँ पर एक बड़े क्षेत्र में जल इकट्ठा हो जाता है तो नौकायान एक प्रतियोगिता की जा सकती है। तो ये कई सारे उद्देश्य होते हैं बहुउद्देशीय परियोजना के अंतर्गत। इसीलिए पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इन बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना को क्या कहा, आधुनिक भारत का मंदिर। तो एक प्रश्न आपका प्रीलिम्स में यहाँ से बन सकता है। चलिए अब यहाँ पर हम देखेंगे ये जो सिंचाई परियोजना होती है, अच्छा यहाँ पर विद्युत भी मेंशन किया था, विद्युत भी आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं, जल शक्ति, ठीक है, जल शक्ति संसाधन के रूप में, हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, जैसे कि किरूपन बिजली परियोजना जम्मू कश्मीर में है, ठीक है, तो ये क्या है, जल विद्युत परियोजना है। फिर आप देखेंगे तो भाखड़ा नांगल परियोजना, तो वहां पे भी विद्युत का उत्पादन भी होता है। वहां पर टरबाइन लगाकर क्या करना है, पानी को छोड़ना है और टरबाइन जब घूमेगा तो विद्युत की आपूर्ति होगी, ठीक है। तो आपके ये कई सारे उद्देश्य होते हैं, तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना के लिए। अब यहां पर हम जो सिंचाई परियोजना है, सिंचाई परियोजना के प्रकार में चलते हैं। यहां से क्या प्रीलिम्स का प्रश्न बन सकता है, प्रकार तो आपसे पूछेंगे नहीं, आपसे वहां पर यह पूछा जा सकता है कि कितने हेक्टेयर तक की क्षेत्र के अंतर्गत इस प्रकार की सिंचाई परियोजना लाई जाती है। सबसे पहले लघु सिंचाई परियोजना, एक होता है आपका मध्यम सिंचाई परियोजना, वृहद सिंचाई परियोजना। तो यहां पर आपसे prelims में पूछा जाएगा सिर्फ कि दो हेक्टेयर से कम क्षेत्र में सिंचाई के लिए के लिए निर्मित निर्मित परियोजना। ठीक है, फिर यहां पर बात हो जाएगी दो हेक्टेयर, एस टी लिख रहा हूं मैं, ठीक है, दो हेक्टेयर से दस हेक्टेयर हेक्टेयर तक के भूमि क्षेत्र में सिंचाई के लिए निर्मित परियोजना। ठीक है, और सबसे वृहद सिंचाई परियोजना दस हेक्टेयर से अधिक से अधिक के भूमि क्षेत्र में सिंचाई के लिए में सिंचाई के लिए निर्मित परियोजना। क्लियर हुआ? तो आपसे ये पूछा जा सकता है कितने बड़े एरिया के लिए किस प्रकार की परियोजना लाई जाती है। तो ये prelims में आपके लिए काफी महत्वपूर्ण होगा। बाकी हम ये सब वर्गीकरण नहीं देख रहे कि कौन-कौन सी लघु सिंचाई परियोजना इतना डेप्थ में, क्योंकि आप जब नर्मदा नदी घाटी परियोजना देखते हैं तो 135 वहां पर क्या है, 135 आपको लघु पन बिजली परियोजना देखने को मिल जाएगी। तो इतना परियोजना के नाम आपको नहीं ध्यान रखना है, ठीक है। तो जो मैं आपको परियोजना के नाम आपको बतलाऊंगा वही आपको ध्यान रखना है। आपसे राज्य की अवस्थिति पूछेंगे, नदी पर पूछेंगे किस नदी पर बना हुआ है, और अगर कोई परियोजना किसी अन्य परियोजना से प्रभावित है, मतलब किसी से उसने सीखा, जैसे कि टेनेसी नदी घाटी परियोजना से आपकी दामोदर नदी घाटी परियोजना बनी है, ठीक है, कनाडा बांध के नाम से किसे जाना जाता है, तो कुछ ऐसे फैक्चुअल चीजें जो संबंधित परियोजना से संबंधित आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है, तो वहां पर हम चर्चा करेंगे सिर्फ, ठीक है। तो ज्यादा डेप्थ में इसमें चलना नहीं है। फिर आगे देखते हैं, मैंने आपसे ये बतलाया कि सिंचाई के कुछ स्रोत होते हैं। एक बार पूछा भी गया है ये प्रश्न, सिंचाई के प्रमुख स्रोत। सिंचाई के प्रमुख स्रोत में अगर देखें तो कुएं नलकूप, दूसरा आपका तालाब, तीसरा आपका नहरें और चौथा अन्य स्रोत। क्लियर हुआ? तो यहां पर आपको थोड़ा सा परसेंटेज ध्यान रखना होगा कि किसका कितना परसेंटेज है, ठीक है, किसका कितना परसेंट किसके अंतर्गत आता है। अगर आप देखें सबसे ज्यादा जो सिंचाई होती है वो किस स्रोत के माध्यम से होती है, अगर आपसे पूछा जाए तो कुएं, नलकूप। अब आपने देखा कि प्रमुख स्रोत, अगर आप नया क्वेश्चन ऐसा बन सकता है कि प्रमुख स्रोत, इन सभी में प्रमुख स्रोत कौन सा है, प्रमुख स्रोत हो आपका कौन सा हो जाएगा, नलकूप। अब आजकल देखा होगा सभी जगह क्या लगा दिया जाता है, बोरवेल, ठीक है। नलकूप कुछ नहीं है, ये आपका कुएं का छोटा रूप है और अधिकतम गहरा, इन दोनों में अंतर यही होता है, ये चौड़ा ज्यादा होता है गहरा कम, और ये क्या हो जाएगा, गहरा ज्यादा चौड़ाई कम, ठीक है। तो नलकूप हर घरों में लग रहे हैं अब, ठीक है। कहीं कहीं पर ऐसा रेस्ट्रिक्शन होता है, जैसे दिल्ली एनसीआर में अगर देखें तो इसके लिए रेस्ट्रिक्शन है, आप वहां पर यह लगा नहीं सकते बिना अनुमति के, लेकिन इंदौर जैसे क्षेत्र में ऐसा नहीं है, ठीक है, क्योंकि इससे क्या होता है, जल स्तर में कमी आती है, एक दुष्परिणाम है इसका, ठीक है, या फिर इसका एक डिमेरिट है जो कि अपन मेंस में पढ़ेंगे कि कुएं नलकूप के क्या लाभ हो सकते हैं और क्या हानि हो सकती है और इनमें क्या बेहतर किया जा सकता है। तालाब सिंचाई के लिए कहाँ कहाँ पर तालाब सिंचाई के द्वारा कृषि के लिए सिंचाई उपलब्ध करवाई जाती है, तो तालाब कहाँ पर बनेंगे, जहां पर चट्टानें दृढ़ होगी, ठीक है। चट्टानें दृढ़ होने के कारण वहां पर क्या होगा, सिंचाई का जो जल है वो जल अब निस्संदन क्रिया के द्वारा भूगर्भित क्षेत्र में नहीं पहुंचेगा, ऊपरी क्षेत्र में बना रहेगा, जिससे कि क्या होगा, सिंचाई के लिए जल उपलब्ध रहेगा। फिर आप नहरों के माध्यम से, नहरों के माध्यम से अब बढ़ावा दिया जा रहा है, इसीलिए अपन पढ़ेंगे नदी जोड़ो परियोजना या रिवर लिंक प्रोजेक्ट। इनको किससे जोड़ा जाएगा, नहरों के माध्यम से ही जोड़ा जाएगा। तो यहाँ पर एक परसेंटेज मैं बताना चाहूंगा, लेटेस्ट डेटा जो है वो लेटेस्ट डेटा इसमें नोट कर लीजिएगा कि किसका कितना परसेंटेज है। कुएं नलकूप की बात करें तो यहां पर आ जाएगा आपका 61.58% और तालाब के द्वारा अगर पूछा जाए तो तालाब के द्वारा आप लिखिएगा इसमें 2.97% और नहरों के माध्यम से अगर पूछा जाए कितनी सिंचाई होती है तो 24.24, 24.54 और बाकी आपका कितना बचा हुआ है 10.91% अन्य स्रोतों से। अब यहां पर देख लीजिए आप, सबसे ज्यादा सिंचाई के लिए प्रयुक्त स्रोत कौन सा हो जाएगा, कुएं नलकूप। अब कुएं नलकूप में भी डिवीजन किया तो आपका कौन सा हो जाएगा, नलकूप। कितना होता है केवल नलकूप का अगर पूछा जाए तो इसका अकेले का होता है 46%।
और इसमें से 46 माइनस कर देना, वो कुएं का हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आपका ऐसा ही पूछा जाएगा, चार विकल्प इस प्रकार से होंगे कि चारों में से कौन से स्रोत के माध्यम से सर्वाधिक सिंचाई उपलब्ध होती है, तो कुएं, नलकूप, और नलकूप भी अगर वही है तो उसी को आप टिक कीजिएगा। अगर यही चार विकल्प बना दें, कुएं, नलकूप, तालाब, नहर है, तो नलकूप को आपको टिक करना है। परसेंटेज पूछा गया है एक बार कि नहरों के द्वारा कितनी सिंचाई होती है, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो आपको परसेंटेज भी थोड़ा ध्यान रखना है और किस प्रकार से आपका प्रश्न पूछा जा सकता है उस पर थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये परसेंटेज और किस स्रोत के माध्यम से सिंचाई संभव है, ठीक है। अब आगे देखेंगे, यहाँ पर इस चार्ट में मैंने आपको दो तीन चीजें बतला दिया है, कौन सी परियोजना के प्रकार है और सिंचाई संसाधन के स्रोत कौन से हैं। अब नदी जोड़ो परियोजना में आपसे क्या प्रश्न बन सकते हैं, एक छोटा सा टॉपिक है जो परीक्षा उपयोगी दृष्टि से जो बातें महत्वपूर्ण है वो मैंने यहाँ पर नोट करवा देता हूं, ठीक है। नदी जोड़ो परियोजना, रिवर लिंक प्रोजेक्ट, ठीक है, नदी जोड़ो परियोजना, इसमें बात ध्यान रखिएगा, ये पहले से बातें चली आ रही है, लेकिन हमें ये ध्यान रखना है कि 2002 में सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से कहा को किसके लिए कि आप नदी जोड़ो परियोजना पर काम कीजिए। तो फिर सरकार ने क्या किया, 2003 में टास्क फोर्स का निर्माण किया और फिर टास्क फोर्स ने क्या किया, 2009 में नदी जोड़ो परियोजना की रूपरेखा तैयार की। फिर 2014 में पहली नदी घाटी परियोजना जो थी आपकी केन बेतवा नदी जोड़ो परियोजना को स्वीकृति प्राप्त हुई है, स्वीकृति प्राप्त, ठीक है। इसलिए तो आप बोलते हैं कि नदी जोड़ो परियोजना में पहली परियोजना कौन सी थी जिसके लिए स्वीकृति प्राप्त हुई है, तो वह है आपका केन बेतवा नदी जोड़ो परियोजना। किस राज्य में है, किन दो राज्यों के बीच में ये काम करेगी, मेनली ये है आपका मध्य प्रदेश में, ठीक है। कहां पर आपका mainly Ken Betwa river link project आपका कहां पर, मध्य प्रदेश में। और इस नदी जोड़ो परियोजना से आपका एक नेशनल पार्क है, पन्ना नेशनल पार्क, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, ये प्रभावित होगा, ठीक है। Ken Betwa link river link project से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रभावित होगा? तो आपको बतलाना है कि पन्ना प्रोजेक्ट, ये पन्ना नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में मेनली अवस्थित है। इसका लाभ किसको मिलेगा? तो इस परियोजना का लाभ दो राज्यों को, एक आपका यूपी और एक आपका एमपी, ठीक है, दोनों राज्यों को इसका लाभ होगा, सिंचाई के स्रोत मिलेंगे, पेयजल की आपूर्ति होगी, ठीक है। अब यहां इन दोनों को क्यों जोड़ा जा रहा है? बेतवा नदी में जल की अधिकता है, केन नदी में जल की अधिकता नहीं है, तो केन नदी में से बेतवा नदी को जल की उपलब्धता सुनिश्चित करेंगे। तो नदी जोड़ो परियोजना का उद्देश्य ही यही है। इसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य यह है कि अधिक अधिक जल वाली नदी को कम जल वाली नदी से जोड़ना, यही है इसका उद्देश्य। तो इसलिए नदी जोड़ो परियोजना में ध्यान रखना, कुल सैंतीस नदियों को नोटिफाई किया गया। कितनी? सैंतीस नदियों को शामिल किया गया और इन सैंतीस नदियों को शामिल करके तीस नदी जोड़ो परियोजना, तीस रिवर लिंक प्रोजेक्ट, यहां पर शॉर्ट में लिख दिया मैंने, ठीक है। तो रिवर लिंक प्रोजेक्ट कितने बनाए जाएंगे? तीस। तीस में कितनी नदियां शामिल होगी? सैंतीस। इतना क्लियर है। अब इस तीस नदियां का जो रिवर लिंक प्रोजेक्ट बनाया जाएगा, इस तीस में एक बात देखिएगा कि नदी जोड़ो परियोजना इसको दो भागों में रखा गया है, एक हिमालय क्षेत्र, हिमालय क्षेत्र की, और एक हो जाएगा आपका प्रायद्वीपीय भारत की, प्रायद्वीपीय भारत। तो हिमालय क्षेत्र में जो तीस नदी जोड़ो परियोजना है, टोटल कितनी परियोजना है? तीस नदी जोड़ो परियोजना। तो तीस नदी जोड़ो परियोजना में चौदह चौदह लिंक, रिवर लिंक प्रोजेक्ट किसमें हो जाएगा? हिमालय क्षेत्र में। बचा कितना? सोलह। तो सोलह रिवर लिंक प्रोजेक्ट कहां पर होंगे? प्रायद्वीपीय भारत में। और कुल नदियों की संख्या कितनी हो जाएगी? कुल नदियां कितनी है? तो उनकी संख्या हो जाएगी थर्टी सेवन। तो मुझे नहीं लगता कि इससे ज्यादा आपका इस टॉपिक से कोई प्रश्न बन जाएगा। शुरुआत पूछ ली जाएगी सबसे पहले 2014 से Ken Betwa link, link river link project से इसकी शुरुआत होती है। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान इससे प्रभावित होगा। लाभान्वित दो जिले हैं, कुल नदियां सैंतीस है, तीस रिवर लिंक प्रोजेक्ट हैं जिसमें से चौदह आपके हिमालय क्षेत्र में, प्रायद्वीपीय भारत में आपको जाएंगे सोलह। उद्देश्य क्या है? अधिक जल वाली नदी को कम जल वाली नदी से जोड़ना, जिससे कि दो चीजों की उपलब्धता सुनिश्चित होगी, कृषि को सिंचाई के लिए जल की उपलब्धता और मानवों को सिंचाई के लिए पेयजल की सॉरी पेयजल की आपूर्ति, ठीक है। तो ये इसका महत्वपूर्ण बिंदु है। अब हम सीधा चलेंगे इसमें एक मैप मैं आपको दिखा देता हूं, इसमें एक मैप मैंने ऐड करवाया था, इसमें यहाँ पे देखिएगा वो मैप होगा इसमें। एक सेकेंड, ये आपका रिवर लिंक प्रोजेक्ट का एक मैप है, अगर नहीं दिख रहा होगा तो देखिएगा। नदियां इतना आपके, क्योंकि भारत में जितनी भी नदियां हैं अधिकांश नदियों के नाम इसमें आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा, ये है आपका केन बेतवा लिंक परियोजना। ये वाला जो क्षेत्र दिख रहा है आपको, ये आपकी केन नदी है, यहाँ पर बेतवा नदी है, यहीं पर आपका केन बेतवा लिंक परियोजना। आप फिर देखेंगे ये आपकी साबरमती नदी है। साबरमती नदी को सीधा कहाँ से, पूरा राजस्थान वाले क्षेत्र में लूनी नदी से ये अटैच हो जाएगा, क्योंकि ऐसा तो नहीं लूनी नदी के ऊपर से जल निकाल लिया जाएगा। तो ये आपका पूरा भारत का प्रायद्वीपीय क्षेत्र है, जहाँ पर कुछ प्रमुख नदियों मैंने नंबरिंग भी लिख रखा है, अगर आपको दिख रहा होगा या फिर आपको जब नोट्स उपलब्ध होंगे तो ये मैप मैं आप प्रोवाइड करवा दूंगा। इसमें सिर्फ आपको देखना है कि कौन सा सबसे पहले नंबर पर आप देखें तो यहाँ पर एक नंबर लिखा हुआ है, जैसे कि ये, तो यहाँ पर किस किस को जोड़ा गया है, ये आपकी गंगा नदी है और इधर आपका हो जाएगा एक मानस नदी हो गया, संकोश नदी हो गया, तीस्ता नदी हो गया, तो इन नदियों को आपस में जोड़ दिया गया है। फिर आप यहाँ देखेंगे तो ये आपकी हुगली नदी है, तो हुगली नदी को भी क्या कर देंगे, हुगली नदी को भी आप यहाँ पर एक महानदी से आपस में जोड़ देंगे, और गंगा नदी को नीचे आप महानदी से जोड़ दिया, और इसी प्रकार महानदी को गोदावरी से, गोदावरी को कृष्णा से, कृष्णा को कावेरी से, इस प्रकार से एक दूसरे नदियों को आपस में जोड़कर एक दूसरे की जल की सुनिश्चितता की जाएगी। तो ये मैप आपको नोट्स में प्रोवाइड हो जाएगा, इसको देख लीजिएगा, इसमें मैंने इसको ऐड कर दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर हम एक एक नदी घाटी परियोजना के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि दामोदर नदी घाटी परियोजना, ये देखिएगा, यहां पर मैं मेंशन करूंगा ये कौन सी नदी घाटी परियोजना आपकी, दामोदर नदी घाटी परियोजना। दामोदर नदी घाटी परियोजना है, इसमें कुछ फैक्चुअल इंफॉर्मेशन आप देख लीजिए, क्या फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है इसके लिए। सबसे पहले टेनेसी नदी घाटी परियोजना 1933 में बनी थी, कहां पर? यूके मतलब आपका ब्रिटेन में, ग्रेट ब्रिटेन, उत्तराखंड नहीं है ये, ब्रिटेन, ठीक है। तो इसी से प्रभावित होकर, इसी से क्या हुआ, इसी से हमारी यह नदी घाटी परियोजना प्रभावित है।
प्रभावित होकर 1948 में दामोदर वैली कॉरपोरेशन का गठन हुआ। ठीक है, झारखंड में। कहां पर? झारखंड में। झारखंड में दामोदर वैली कॉरपोरेशन बनाया गया 1948 में, और इसी आधार पर आधारशिला रख दी किसकी? दामोदर नदी घाटी परियोजना की। ठीक है, दामोदर नदी घाटी परियोजना किससे प्रभावित है? टेनेसी नदी घाटी परियोजना। टेनेसी नदी घाटी परियोजना कहाँ की है? ब्रिटेन की है। इससे प्रभावित होकर कब हमने दामोदर वैली कॉरपोरेशन का गठन किया गया? ठीक है, वो 1948 में। टेनेसी नदी घाटी परियोजना कब की है? 1933 की। ठीक है, तो अब यहाँ पर दामोदर नदी घाटी अगर देखें तो ये दामोदर नदी तथा उसकी सहायक नदियों पर निर्मित है। यहाँ पर मैप में थोड़ा सा मैं हाईलाइट कर देता हूं, जैसे कि ये आपकी गंगा की वितरिका नदी है जिसे आप हुगली के नाम से जानते हैं। क्या है आपका? हुगली। ये किसकी वितरिका है? गंगा की वितरिका। ये जो हुगली आपका गंगा की वितरिका है। ठीक है, इसमें सबसे पहली सहायक नदी आ रही है जिसकी हम चर्चा करेंगे नदियों में, तो ये है आपकी अजय, अजय नदी। ठीक है, अजय नदी के बाद एक और नदी आपको देखने को मिलेगी। ये नदी जो इसमें आकर मिल रही है इसका नाम है दामोदर नदी। क्या नाम है इसका? यहां पर लिखा हुआ है दामोदर। क्लियर हुआ? ये दामोदर। ठीक है, दामोदर नदी। अब ये दोनों नदी के बारे में, एक अजय नदी एक दामोदर नदी, दो प्रमुख इसकी सहायक नदी है। अब दामोदर नदी में एक नदी आकर मिलती है कोनार नदी। क्या नाम है इसका? कोनार नदी। और एक नदी आती है आपकी बराकर नदी। ये बराकर नदी किससे मिल रही है आपकी? ये बराकर नदी आकर सीधी आपकी दामोदर नदी से मिल रही है। और एक और इसमें नदी है <clears throat> जिसका नाम है कोरबा नदी। क्लियर हुआ? तो ये इसकी सहायक नदियां हैं जिस पर कई बांध निर्मित हैं। बांधों के नाम देखिएगा यहां पर। सबसे पहले यहां पर लिखा हुआ है, एक बांध का नाम लिखा हुआ है मैथान बांध, मैथान बांध। फिर आपको एक ऊपर ही दिखेगा यहां पर, इसका नाम है तलैया बांध, तलैया बांध। फिर आप देखेंगे दामोदर नदी की सीमा पर यहां पर मिलेगा आपको पंचेत बांध, पंचेत बांध। फिर यहां पर देखिएगा यहां पर लिखेगा आपका तेनुंग बांध, तेनुंगनाथ बांध। फिर यहां पर ये जो कोरबा नदी है तो यहां पर मिलेगा आपको कोरबा बांध। ये कोनार नदी है तो कोनार नदी पर मिलेगा आपको कोनार बांध। लगभग इस दामोदर नदी घाटी परियोजना में लगभग आपको बांधों की संख्या मिलेगी सात, इसमें बांध मिलेंगे, जिसमें प्रमुख है तलैया बांध, मैथान बांध, कोरबा बांध और केनार बांध, ठीक है, और एक हो जाएगा आपका पंचेत बांध। तो तलैया, मैथान, पंचेत, कोनार, कोरबा, ये पांच प्रमुख तौर पर आपको ध्यान रखना है कि यह दामोदर नदी घाटी परियोजना से संबंधित प्रमुख बांध है और ये सभी बांध कहां पर अवस्थित है, ये आपको मिलेंगे झारखंड की सीमा पर। क्लियर हुआ? तो झारखंड के अंतर्गत आपको ये प्रमुख बांध मिलेंगे। झारखंड में रांची का पठार है और उसी रांची के पठार की सबसे लंबी नदी भी आपकी कौन सी हो जाती है, दामोदर नदी। तो दामोदर नदी आपकी छोटा नागपुर के पठार की सबसे बड़ी नदी है। दूसरी सबसे बड़ी नदी छोटा नागपुर के पठार की हो जाएगी कौन सी, स्वर्ण रेखा नदी। क्लियर हुआ? तो ये नदी आपकी स्वर्ण रेखा नदी के ही आप उत्तर में देखेंगे तो दामोदर नदी मिलेगी आपको। ये दामोदर नदी में दामोदर नदी घाटी परियोजना है, टेनेसी नदी घाटी परियोजना से संबंधित है और कुछ प्रमुख बांध जिसकी चर्चा मैंने यहाँ पर कर दी है, किस नदी पर है वो प्रमुख बातें मैंने यहाँ पर मेंशन किया है। ये आप नीचे जो कुछ लिखा हो इस पर ध्यान मत दीजिएगा, जितनी बातें मैंने की है उतना आपको ध्यान रखना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम। <clears throat> यहाँ पर हम चर्चा करेंगे भाखड़ा नांगल बांध। देखिएगा ये आपको हो जाएगा भाखड़ा नांगल डैम, ठीक है। अब भाखड़ा नांगल डैम के बारे में जानने से पहले आ, आपको पता होगा कि भाखड़ा नांगल डैम जो है ये पंजाब राज्य तथा आपका जो हिमाचल प्रदेश है उसकी सीमा पर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो वहां पर जब देखने को मिलेगा इसकी सीमा पर, तो यहीं पर एक नदी है, सतलज नदी की सहायक नदी आपकी कौन सी, आ, व्यास नदी, जिसे व्यास कुंड से निकल रही है, ठीक है। मैंने क्या कहा, जो सतलज नदी आपकी, सतलज की सहायक, सतलज की सहायक नदी कौन सी हो जाएगी, व्यास नदी। इन दोनों के संगम पर भाखड़ा नांगल परियोजना निर्मित है।
ये जो भाखड़ा नांगल परियोजना है, ये भाखड़ा नांगल परियोजना की नींव जो रखी गई थी 1948 में नींव रखते हैं, लेकिन यह बनकर तैयार होती है आपकी 1963 में तैयार हो जाती है। ठीक है, नींव रखी जाती है, उसके बाद में यह तैयार हो जाती है आपकी। और इस भाखड़ा नांगल डैम जो बना होता है इसमें दो बांध हैं, दो बांध है, एक हो जाएगा भाखड़ा बांध, भाखड़ा बांध और एक हो जाएगा नांगल बांध। दोनों एक दूसरे से 20 किलोमीटर की दूरी पर हैं। ठीक है, दोनों को मिलाकर इसीलिए इस परियोजना का नाम रखा है भाखड़ा नांगल परियोजना। नींव कब रखी गई और कब बनकर तैयार हो गया वो बात ध्यान रखना। और नदी कौन सी आपकी? सतलज नदी तथा व्यास नदी के संगम पर। और राज्य अगर देखें, राज्य हो जाएगा आपका कौन सा? पंजाब। इस नदी में पश्चिम जलाशय का निर्माण होता है। इस परियोजना से पश्चिम जलाशय, और उस पश्चिम जलाशय में एक कृत्रिम झील का निर्माण होता है जिसे कहा जाता है गोविंद सागर झील। गोविंद सागर झील, जो कि भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। इसी झील से एक नहर निकाली गई है जिसे बोला जाता है इंदिरा सागर नहर। ये इंदिरा सागर नहर से राजस्थान में सिंचाई। ठीक है, तो भाखड़ा नांगल डैम के बारे में ये प्रमुख बातें ध्यान रखना आप कि इसके पश्चिम जलाशय को गोविंद सागर झील बोला जाता है, जो कि भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। इंदिरा सागर नहर यहाँ से निकाली गई है जिसके माध्यम से राजस्थान में सिंचाई की आपूर्ति होती है। और इस भाखड़ा नांगल डैम में दो बांध निर्मित है, एक भाखड़ा बांध, दूसरा नांगल बांध, दोनों ही पंजाब राज्य में अवस्थित है। दो नदियों के संगम पर यह परियोजना है। यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये इधर आपका मिलेगा, ये यहाँ पर आपका नांगल बांध और ये आपका भाखड़ा बांध, और इसी के पीछे मिलेगा आपको गोविंद सागर जलाशय। और इसी के बाद यहाँ से एक नहर निकाली गई है जिसे आप बोलेंगे आ, सतलज नदी है। ये सतलज नदी के साइड से आप देखेंगे तो यहीं पर आपका एक नहर निकाली गई है जिसको क्या कहा जाएगा, इंदिरा सागर नहर, जिसके माध्यम से राजस्थान में सिंचाई होती है। और ये परियोजना किस नदी पर है? मेनली सतलज नदी आपको ध्यान रखना है, लेकिन एक और संगम है किसका, व्यास नदी का, जो व्यास कुंड से निकल कर आती है। कहाँ से? व्यास कुंड हिमाचल प्रदेश से। ठीक है, तो ये आपकी भाखड़ा नांगल परियोजना है, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा। लाभान्वित क्षेत्र की बात करें तो दिल्ली में भी लाभान्वित होता है, आपका पंजाब लाभान्वित होता है, हरियाणा लाभान्वित होता है और राजस्थान तो मेनली लाभान्वित होता ही है। ठीक है, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब कुछ परियोजना है जिसको अपन शॉर्ट में देखते हुए चलेंगे। ठीक है, बस आपको क्या ध्यान रखना है, नदी ध्यान रखना है। नदी के बाद नदी के साथ में आपको कि किस राज्य में अवस्थित है और कितने राज्यों को वो लाभान्वित करती हैं। यहाँ पर मैंने सारी परियोजना को मेंशन किया है, एक एक करके हम देखेंगे शॉर्ट में। अब यहाँ पर देखिएगा, भाखड़ा नांगल परियोजना की हम चर्चा कर चुके हैं तो इसके बारे में हम कोई चर्चा नहीं करेंगे। जिला पंजाब का याद रखिएगा, होशियारपुर जिला है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा व्यास परियोजना, व्यास परियोजना पे ध्यान रखना, यहां पर आपका व्यास नदी जो कि भाखड़ा नांगल डैम इसी के संगम पर व्यास नदी सतलज नदी से जाकर मिलती है, वहीं पर आपका भाखड़ा नांगल है। लेकिन व्यास परियोजना व्यास नदी पर है, जल विद्युत शक्ति के लिए इसका उत्पादन किया जाता है। अगर नहीं दिख रहा तो इसका मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूं, ठीक है। देखिएगा यहाँ पर पंजाब, हरियाणा, राजस्थान राज्य इससे लाभान्वित होते हैं। इस परियोजना की प्रमुख इकाई इसमें, मतलब इकाई का मतलब क्या है कि यहाँ पर कितना मतलब विद्युत शक्ति जो उत्पन्न करेंगे, कितनी इकाई है उसकी, तो एक इकाई। सतलज व्यास लिंक जो भाखड़ा नांगल परियोजना है वहां पर दो लिंक। पोंग बांध, पोंग बांध आपकी रावी नदी पर है, ये ध्यान रखना कौन सी नदी पर आपका पोंग बांध के बारे में पूछा जाए, पोंग बांध, तो ये पोंग बांध आपका रावी नदी पर है, ठीक है। और इसको कैसे याद रखना है, आप बोलते हैं ना राइट, are से रावी, टी से आपका हो जाएगा, एक और थिन बांध भी है रावी नदी पर, एक और कौन सा हो जाएगा आपका थिन बांध, ये दोनों ध्यान रखना आप, ठीक है। राइट से टी आ जाएगा आपका, ठीक है। चलिए इसके बाद देखेंगे राजस्थान नहर, इसकी हम चर्चा कर चुके हैं। इंदिरा गांधी नहर भाखड़ा नांगल डैम से ही निकाली गई है, पंजाब में सतलज नदी से निकाली गई है ये, ठीक है। जहां पर भाखड़ा बांध और नांगल बांध है, उसका पश्चिम जलाशय गोविंद सागर झील है, वहीं से नहर को निकाला गया है और लाभान्वित इसका पंजाब, राजस्थान और ये तीनों राज्य हो जाएंगे। इसके बाद देखिएगा यहाँ पर दामोदर नदी घाटी परियोजना की हम चर्चा कर चुके हैं, यहाँ पर नहीं देखेंगे इसको क्योंकि काफी कम चीजें लिखी हुई है, मैंने आपको वहां पर ज्यादा चीजें बतला दी है कब ये बना हुआ है। अगला देखिएगा इसी में हीराकुंड परियोजना जो कि महानदी पर निर्मित है। इसमें एक बात जरूर नोट करेंगे, शायद लिखा होगा इसमें कि भारत का ये सबसे लंबा बांध है हीराकुंड। हीराकुंड बांध की लंबाई सबसे ज्यादा है, तो भारत का सबसे लंबा बांध हो जाएगा आपका हीराकुंड बांध, ठीक है। तो हीराकुंड बांध के बारे में एक और ध्यान रखना कि ये आपका किस नदी पर है, महानदी पर है, और भारत का सबसे लंबा बांध है। इससे क्या-क्या विद्युत के उत्पादन और सिंचाई का दोनों का उत्पादन किया जाता है। और साथ में ध्यान रखना यह राज्य कौन सा है आपका, ओडिशा। कौन सा है आपका, ओडिशा राज्य है। और इसकी लंबाई देखें तो यहाँ पे लिखी हुई है 4800 मीटर, मतलब लगभग 5 किलोमीटर के समथिंग हो जाएगा, ठीक है। ऊंचाई देखें तो 28.9 मीटर इसकी हाइट हो जाएगी। और सबसे बड़ा मुख्य धारा वाला बांध है ये, या फिर सीधा कहिएगा विश्व का विश्व का सबसे लंबा बांध, ठीक है, हीराकुंड बांध। इसके बाद चंबल परियोजना। अब चंबल परियोजना में आपकी तीन परियोजना देखने को मिलेगी, मध्य प्रदेश में आप पढ़ेंगे, यहां पर मैं फिर भी बतला देता हूं। चंबल परियोजना में आपकी तीन परियोजना देखने को मिलेगी। एक मिलेगा आपको जवाहर सागर बांध या जवाहर सागर परियोजना, एक मिलेगा आपको कोटा बैराज, एक मिलेगा आपको इंदिरा गांधी सागर बांध, ठीक है, गांधी सागर परियोजना, ये आपका मंदसौर में है, ठीक है। और ये जवाहर सागर, एक मिलेगा आपको राणा प्रताप सागर परियोजना, ठीक है, और एक जवाहर सागर परियोजना। कोटा बैराज ये आपका जवाहर सागर परियोजना के पास में ही है। कोटा बैराज मतलब इसका उद्देश्य केवल पेयजल या सिंचाई के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, तो बैराज का प्रयोग सिंचाई के लिए ही किया जाता है केवल, ठीक है, केवल सिंचाई के लिए, ठीक है। और इन सभी बांधों का अगर देखें आप तो ये सभी बांध आपका मध्य प्रदेश और राजस्थान की सीमा पर है, इसलिए इसके लाभान्वित जो राज्य होंगे राजस्थान और मध्य प्रदेश होगा। <clears throat> यहाँ पर लिखा हुआ है देखिए आप, गांधी सागर, राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर, एक कोटा बैराज मैंने एक्स्ट्रा बता दिया इसमें, ठीक है। तुंगभद्रा परियोजना पूछा जाए तो तुंगभद्रा नदी पर है। तुंगभद्रा किसकी सहायक नदी है? ये आपकी हो जाएगी कृष्णा नदी की सहायक नदी है। कर्नाटक से तुंग और भद्रा दो नदियां आती है और दोनों नदियां आपकी कावेरी नदी से, सॉरी कृष्णा नदी से आकर मिल जाती है, तो कृष्णा नदी से संग का सहायक नदी हो जाएगी तुंगभद्रा, उसी पर निर्मित आपकी तुंगभद्रा परियोजना। और कर्नाटक इससे लाभान्वित और आंध्र प्रदेश इससे लाभान्वित। मेनली अवस्थिति इसकी कहाँ हो जाएगी आपकी? कर्नाटक। कहां पर ये आपसे पूछे तुंगभद्रा परियोजना किस राज्य की है, तो कर्नाटक की। मयूराक्षी परियोजना, मयूराक्षी परियोजना ध्यान रखिएगा ये पश्चिम बंगाल की है, पश्चिम बंगाल। मुरला नदी है यहां पर और सिंचाई के लिए प्रयोग किया जाता है, इतना ध्यान रखना। पश्चिम बंगाल बिहार दोनों इससे लाभान्वित है। नागार्जुन सागर परियोजना, ये ध्यान रखना, नागार्जुन सागर परियोजना कृष्णा नदी घाटी परियोजना से संबंधित है। श्रीशैलम नागार्जुन बांध और अलमाटी बांध, दो बांध की मैं चर्चा करूंगा। एक हो जाएगा आपका अलमाटी बांध, अलमाटी बांध जो कि कर्नाटक में है, और ना श्रीशैलम बांध, श्रीशैलम बांध ये आपका कहां हो जाएगा? श्रीशैलम बांध हो जाएगा तमिलनाडु, ठीक है। ये तीन दो बांध है आपके, अलमाटी बांध, श्रीशैलम बांध, किस परियोजना के अंतर्गत? नागार्जुन सागर परियोजना। किस नदी की है? कृष्णा नदी की। कहां पर निर्मित आपका? तमिलनाडु, ठीक है, और वही सिंचाई परियोजना के लिए। कोसी परियोजना की बात करें तो कोसी परियोजना आपकी हो जाएगी कहां पर, ये कोसी परियोजना है आपकी, ये सारा रफ कर देते हैं। कोसी परियोजना जो कि सप्तकोशी नदी के नाम से आपकी चीन से उद्गमित होकर भारत में प्रवेश करती है ओडिशा राज्य से। तो वहीं ओडिशा राज्य में आप देखेंगे तो ओडिशा राज्य में ही ये कोसी नदी को सॉरी आपका बिहार में इंटर करती है। तो बिहार में इंटर करने के बाद इस सप्तकोशी को कोसी नदी से नाम से जाना जाता है। भारत और नेपाल की सीमा पर निर्मित है, कोसी नदी पर बनी हुई है। बिहार उत्तरी उत्तरी राज्य आ जाएगा आपका, ठीक है, झारखंड के ऊपर अवस्थित है और वहीं पर आपकी कोसी परियोजना निर्मित है और बिहार नेपाल इससे लाभान्वित होते हैं और बिहार बिहार का शोक इसी कोसी नदी को कहा जाता है। हम अपवाह तंत्र पढ़ेंगे तब सारी चीजें वहां पर आ जाएगी आपकी। prelims में हमने अपवाह तंत्र को देख लिया है, आपको नदियां वाला क्रम पता होगा तो नदियों को अच्छे से देखिएगा, उसके बाद यह जल संसाधन वाला टॉपिक आप देखिएगा, अच्छे से समझ आ जाएगा कि कौन सी नदी कहां पर है, ठीक है। इसके बाद अगला देखते हैं, देखा गया इस पे, इसमें प्रमुख परियोजना है एक आपका गंडक परियोजना, फरक्का बैराज। फरक्का बैराज का निर्माण क्यों किया गया है यहां पर ध्यान रखना, आपसे पूछ लिया जाए prelims एग्जाम में कि फरक्का, फरक्का परियोजना का उद्देश्य क्या है, ये पूछा गया है, तो उद्देश्य हो जाएगा इसका समुद्री, समुद्री गाद को हटाना। समुद्री गाद को हटाना इसका प्रमुख उद्देश्य। फरक्का परियोजना जो कि आपका किस नदी पर है, ये हुगली नदी पर है। किस नदी पर? हुगली नदी। यहां पर लिखा हुआ आपका क्या, भागीरथी, तो ये हटा दीजिएगा। गंगा की वितरिका है आपकी हुगली नदी, तो गंगा की वितरिका क्या है, हुगली नदी, तो इसी हुगली नदी पर आपका फरक्का परियोजना निर्मित है। इसके बाद में गंडक परियोजना, गंडक नदी है, गंडक किसकी सहायक है, गंगा की सहायक है, बिहार में अपवाहित होती है, तो वो ध्यान रखिएगा। काकरापारा परियोजना, ये काकरापारा परियोजना ताप्ती नदी पर है, गुजरात में मिलेगी आपको। कौन सी? काकरापारा। काकरापारा परियोजना किस नदी पर है? ताप्ती नदी। ताप्ती नदी का उद्गम आपको पता होगा कहां से होता है, मध्य प्रदेश की मुल्ताई पहाड़ी। ये ताप्ती नदी मैंने बतलाया था, ताप्ती नदी मुल्ताई पहाड़ी से निकलती है, बैतूल के मुल्ताई पहाड़ी से, और फिर ताप्ती नदी और ये जो बना हुआ है आपका गुजरात। बांध कहां पर है? गुजरात में। नदी कौन सी है? ताप्ती नदी। दोनों में इसका बंटवारा होगा, मतलब सिंचाई का और सिंचाई के लिए जल का और साथ में विद्युत का। तो कहां गई आपकी ये काकरापारा परियोजना, ताप्ती नदी गुजरात इसमें, और एफ एम पी आपका हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में तवा परियोजना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, तवा नदी पर है जो कि आपका होशंगाबाद में है, नर्मदा की सहायक नदी है, एमपी में आप पढ़ेंगे इस चीजों को। फिर आप देखिएगा उकाई परियोजना, ये भी ताप्ती नदी पर है। देखिएगा ताप्ती नदी पर एक काकरापारा हो गई और एक और ताप्ती नदी पर उकाई परियोजना भी है, ठीक है। उकाई परियोजना भी किस पर? ताप्ती नदी पर, और काकरापारा भी ताप्ती नदी पर। दोनों की अवस्थिति गुजरात में, दोनों की अवस्थिति कहां पर हो जाएगी? गुजरात में। तो यह भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। एक मालप्रभा है और घाट प्रभा, दो सहायक नदी के बारे में मैंने चर्चा किया था। यह कृष्णा नदी की दो प्रमुख सहायक नदी है, घाट प्रभा और मालप्रभा, कर्नाटक में आकर इससे मिलती है। तो यह मालप्रभा आपकी ये हो जाएगी कर्नाटक में, और मालप्रभा नदी पर निर्मित है, नाम से स्पष्ट है मालप्रभा। अगर आपको सहायक नदी का नाम रहेगी याद तो उसी के नाम पर परियोजना का नाम होता है, तो नदी तो वैसे स्पष्ट हो जाएगी। राज्य आपसे पूछेंगे तो नदी का अपवाह तंत्र आपको पता होगा तो राज्य आप ऑटोमेटिकली बता देंगे, ठीक है। माही परियोजना जो कि आपका मध्य प्रदेश में झाबुआ जिले से उद्गमित होती है, तो गुजरात में यह परियोजना निर्मित है। गुजरात मध्य प्रदेश दोनों लाभान्वित होते हैं। और पिछली बार तो प्रश्न पूछा गया था कि कौन सी नदी है जो तीन राज्यों में अपवाहित होती है, या फिर कौन सी ऐसी नदी है जो केवल एक राज्य में अपवाहित नहीं होती है। तो माही ऐसी नदी थी जो तीन राज्यों में अपवाहित हो रही थी, राजस्थान, गुजरात और मध्य प्रदेश। चलिए इसमें देखिएगा कुछ और परियोजना बची हुई है, इंपॉर्टेंट है, वही हम कर रहे हैं यहां पर, ठीक है। एक रिहंद परियोजना, सोन नदी की सहायक नदी है आपकी रिहंद नदी, ठीक है। मध्य प्रदेश, इस मैप में आपने, अब मैप इसलिए नहीं दिखा रहा हूं मैं आपको क्योंकि आप नदियां पढ़ चुके हैं, और नदियां पढ़ चुके हैं तो आपको करना है अभी ये वर्क कि रिहंद परियोजना, रिहंद नदी कहां पर है? सोन की सहायक नदी है रिहंद नदी, सोनभद्र जिला आपको दिख जाएगा यूपी का, जहां पर रेणुकूट, ठीक है, एल्यूमिनियम संयंत्र हमने देखा था रेणुकूट, ठीक है, जहां पर आपका क्या है हिंडाल्को, हिंडाल्को संयंत्र है। तो ये आपकी रिहंद परियोजना रिहंद नदी पर, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश इससे लाभान्वित है। एक हो जाएगा आपका रिहंद, याद रखिएगा इसमें, ठीक है। एक इडुक्की परियोजना काफी इंपॉर्टेंट है, ये इडुक्की परियोजना कहां पर हो जाएगी आपकी? इडुक्की परियोजना पेरियार नदी और केरल आपका राज्य हो जाएगा। मैंने कहा था पेरियार नदी जो है केरल की दूसरी सबसे बड़ी नदी है, और एक और है सबसे बड़ी नदी जिसे कहा जाएगा भरत पूजा या पैनानी नदी, वो आपको थोड़ा सा ध्यान हो रहा होगा, ठीक है। एक हो जाएगा आपका टेहरी बांध, मैंने चर्चा कर लिया है कि आपका जो भिला, जो भागीरथी नदी है इससे भिलांगना नदी आकर मिलती है। क्या कहा मैंने? भागीरथी नदी और इससे आकर मिलती है आपकी भिलांगना, और भिलांगना नदी जहां पर आती आकर मिलती है वहीं पर आपका टिहरी बांध बना हुआ है। और यहीं पर एक प्रयाग बना हुआ है, उस प्रयाग को कहा जाता है गोविंद प्रयाग। ठीक है, तो टिहरी बांध भागीरथी नदी और भिलांगना नदी के संगम पर है, और टिहरी बांध सबसे ऊंचा बांध है, सबसे ऊंचा, सबसे लंबा तो हीराकुंड है और सबसे ऊंचा कौन सा हो जाएगा? टिहरी बांध। ठीक है, तो यहां पे देखिएगा भिलांगना भागीरथी नदी के संगम पर जल विद्युत शक्ति उत्तराखंड, उत्तर, उत्तराखंड और ये उत्तर प्रदेश यहां पर कहां से आ गया? ये उत्तर प्रदेश, हाँ सॉरी यहां पर उत्तराखंड रहेगा आपका मेनली। ठीक है, उत्तराखंड इससे लाभान्वित है आपका। माता टीला बांध मध्य प्रदेश का प्रमुख बांध है, बेतवा नदी पर निर्मित है, जो कि आपका ललितपुर जिला जो आता है यूपी का, वहीं पर अवस्थित है। तो माता टीला बहुउद्देशीय परियोजना बेतवा पर है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तीन राज्यों की संयुक्त परियोजना हो जाएगी आपकी। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। सेकंड लास्ट आपकी इमेज है इसमें, इसमें देखिएगा नाप्ता झापरी सलाल परियोजना, सलाल के साथ में मैं दो परियोजना और इंक्लूड करूंगा चिनाब नदी में, यहां पर लिख देते हैं पहले ही। तीन परियोजना आपकी बगलीहाल, बगलीहाल, सलाल और दुलहस्ती, ये तीन परियोजना है जम्मू कश्मीर में आपका, और नदी आपकी हो जाएगी कौन सी? चिनाब नदी। क्लियर हुआ? तो चिनाब नदी, राज्य जम्मू कश्मीर, तीन परियोजना है, बगलीहाल, सलाल, दुलहस्ती। याद रखने का एक कोड बताएं, कोड वैसे मैं बहुत कम बताऊंगा आपको, लेकिन इसको ध्यान रखिएगा। दुल्हा, देखिएगा ये सलाल है तो दूल्हा साली को लेकर क्या हो गया? भग गया। ठीक है, ऐसे कोड करके याद रखिएगा, दूल्हा साली को लेकर भग गया। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा आपका? चिनाब नदी पर है, या फिर चला गया ऐसे करिएगा तो चला गया, उससे क्या हो जाएगा आपका? चिनाब नदी भी याद रह जाएगा। तो दूल्हा साली को लेकर चला गया। ठीक है, तो यहां पर क्या हो जाएगा आपका? बगलीहाल, सलाल और दुलहस्ती, दोनों परियोजना कहां पर आपका? जम्मू कश्मीर में। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा, सलाल यहां पर आया है तो मैंने आपको तीनों परियोजना के बारे में बता दिया। सतलज नदी पर आपका नाप्ता झापरी परियोजना, नाफ्ता झापरी परियोजना यह एशिया की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना या पन बिजली परियोजना है, इसलिए यहां पर लिखा हुआ क्लियरली, यह एशिया की सबसे बड़ी विद्युत या जल विद्युत, या इसको आप ऐसा लिखेंगे पन बिजली परियोजना। ठीक है, पन बिजली परियोजना है और हिमाचल प्रदेश में अवस्थित है और सतलज नदी है और नाम है उसका क्या, नापता झापरी। इसके बाद देखिएगा, इसमें कोई भी इंपॉर्टेंट नहीं है, इनको मत देखिएगा इतना। फिर आगे देखिएगा, ये लास्ट इमेज आपकी, इसमें आपका लिखा है टिहरी पन बिजली परियोजना है तो हम कर ही चुके हैं, ठीक है, ये नहीं करना है। जाखम, जाखम नदी पर है, राजस्थान की है, ठीक है, ये आपका अरावली पर्वत क्षेत्र से उद्गमित होती है। नर्मदा नदी घाटी परियोजना, यहाँ पर मैं बिल्कुल भी चर्चा नहीं करूंगा क्योंकि यह मध्य प्रदेश का हिस्सा है। मध्य प्रदेश में सिंचाई परियोजना पढ़ेंगे तब मैं आपको नर्मदा घाटी परियोजना बताऊंगा, इंदिरा सागर परियोजना बताऊंगा। साथ ही साथ में आप देखेंगे वहीं पर एक आपका आ, एक है आपकी सहायक नदी, जैसे कि आप जोबट परियोजना देखेंगे, वहां पर बरगी बांध परियोजना देखेंगे, माता तिला बांध देखेंगे हम लोग। साथ ही साथ में सोन नदी पर निर्मित, बेतवा नदी पर निर्मित कहीं नदी घाटी परियोजना देखेंगे। तो यहाँ पर हमने महत्वपूर्ण नदी घाटी परियोजना की बात की है, कौन से जिले में है, कौन से आ, कौन से राज्य में है और कौन सी नदी पर है, ये प्रमुख तौर पर आपको ध्यान रखना है prelims की दृष्टि से। बाकी इसको विस्तार से मेंस में हम अच्छे से पढ़ते ही हैं, तो मेंस की दृष्टि से इसको अलग से लेकर चलेंगे हम, और prelims में आपको इतनी बातें ध्यान रखनी है। तो चलिए साथियों, कल के टॉपिक में हम ऊर्जा संसाधन से शुरुआत करेंगे। यहाँ पर प्रमुख बातें की हमने चर्चा करने के साथ यह जो टॉपिक आपका सिंचाई या जल संसाधन वाला टॉपिक को यहां पर एंड करेंगे। मिलते हैं कल की क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।